हर बार की तरह इस बार भी दोस्तों हम आपके लिए लेके आए हैं जून के महीने में रिलीज होने वाले सबसे लेटेस्ट वो मोबाइल जो कि आपको दस हज़ार के प्राइस में मिल रहे हैं। तो हमने ये लिस्ट अपनी कुछ इस प्रकार से बनाई है कि दस हज़ार के प्राइस में आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी स्टोरेज और पाँच हज़ार की एम एच की जो बैटरी है वो भी मिल जाए। तो इस प्रकार से हमने अपनी जो ये लिस्ट है अंडर दस हज़ार रुपये मोबाइल की वो बनाई है। इसके साथ साथ हमने सभी कंपनियों के अलग अलग कंपनियों के एक मोबाइल को अपनी लिस्ट में शामिल किया है ताकि आपको जो भी कंपनी पसंद हो आप अपनी पसंद के अनुसार उस मोबाइल को खरीद सकें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको इन सभी मोबाइलों में से अपना ओपिनियन बताऊंगा कि आपके लिए सबसे best कौन सा मोबाइल हो सकता है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम अपनी वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मैं हूं parveen और आप देख रहे हैं हमारे चैनल True Unboxing. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और उसके बाद घंटे पर ज़रूर प्रेस कीजिए, तभी हमारी आने वाली जो सभी लेटेस्ट वीडियो हैं वो आपको सबसे पहले मिल सकेंगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम चलते हैं अपनी लिस्ट की तरफ। तो हमारी लिस्ट में सबसे पहले नंबर दस पर है Nokia six point one plus. जी हाँ दोस्तों, इस मोबाइल में आपको डिस्प्ले जो मिल रही है वो पाँच पॉइंट आठ इंच की फुल एच डी की डिस्प्ले मिल रही है। कैमरा आपको इसके अंदर सोलह और पाँच मेगापिक्सल्स का ड्यूल कैमरा मिल रहा है। सेल्फी की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल्स का आपको सेल्फी कैमरा मिल रहा है और प्रोसेसर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन छह सौ छत्तीस ओक्टा कोर का यहाँ पर प्रोसेसर मिल रहा है। और ये आपको चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज के अंदर मिल रहा है, जिसमें आपको बैटरी तीन हज़ार साठ एम एच की मिल रही है। तो इसका जो प्राइस है वो फ़िलहाल नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे है और इसको आप फ्लिपकार्ट पर से ख़रीद सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मैं जितने भी मोबाइल बता रहा हूँ उन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहें तो उन्हें वहाँ पर जाके चेकआउट भी कर सकते हैं और सभी के सभी फ्लिपकार्ट पर और अमेजन पर ऑनलाइन अवेलेबल हैं। इसके बाद हमारी लिस्ट में नंबर नौ पर है दोस्तों एम आई ए टू, जिसमें आपको पाँच पॉइंट नौ नौ यानी कि छः इंच की फुल एच डी प्लस की डिस्प्ले मिलती है। कैमरा इसमें आपको बीस और बारह मेगापिक्सल्स का ड्यूल कैमरा मिलता है। सेल्फी की बात करें तो आपको बीस मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिलता है और प्रोसेसर इसके अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन छह सौ साठ ए आई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रोसेसर मिलता है। और ये जो मोबाइल है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ आपको तीन हज़ार दस एम एच की बैटरी के साथ मिल रहा है। तो इस मोबाइल का प्राइस दस हज़ार से थोड़ा सा ज़्यादा है, ये आपको दस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। तो खैर इतना तो आप कर सकते हैं, पाँच सौ रुपये ज़्यादा है तो कोई बात नहीं, अगर आप एम आई लवर्स हैं तो ज़रूर आप इस मोबाइल को ख़रीद सकते हैं।
इसके बाद हमारी लिस्ट में नंबर आठ पर है दोस्तों ऑनर नाइन आई। इसके अंदर आपको पाँच पॉइंट नौ इंच की फुल एच डी प्लस की डिस्प्ले मिलती है, जिसमें आपको सोलह प्लस दो ड्यूल कैमरा, सेल्फी के लिए तेरह और दो ड्यूल कैमरा, यानी कि दोनों कैमरे ही आपको ड्यूल कैमरे मिलते हैं। और प्रोसेसर की बात करें तो इसके अंदर हुआवे किरण सिक्स फाइव नाइन का ओक्टा कोर का प्रोसेसर दिया गया है, जो कि two point three six gigahertz पर काम करता है। तो इस मोबाइल में आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज मिल रही है और साथ में आपको तीन हज़ार तीन सौ चालीस एम एच की बैटरी मिल रही है। तो ये जो मोबाइल है ये भी फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। इसे आप आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में खरीद सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर सात पर है Samsung Galaxy M one zero S. तो इस मोबाइल में आपको छः पॉइंट चार इंच की एच डी की डिस्प्ले मिलती है। कैमरा आपको तेरह और पाँच मेगापिक्सल्स का ड्यूल कैमरा मिलता है। और स्टोरेज की बात करें तो ये आपको तीन जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज के साथ चार हज़ार एम एच बैटरी में मिलता है। तो ये अच्छी बात है, ये चार हज़ार एम एच की बैटरी में आपको मिल रहा है। तो प्रोसेसर इसके अंदर वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ का मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि इसका जो प्रोसेसर है उसकी कंपनी का कोई पता नहीं है, क्योंकि जो सैमसंग है वो अपनी कंपनी जल्दी सी बताती नहीं है। तो इसके प्रोसेसर के बारे में अभी कुछ पता नहीं है क्या इसके अंदर प्रोसेसर दिया गया है। तो इसका जो प्राइस है वो है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। ये भी फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। इसके बाद हमारे लिस्ट में नंबर छः पर है दोस्तों Lenovo के टेन नोट, जिसके अंदर आपको छः पॉइंट तीन इंच की एच डी डिस्प्ले, कैमरे की बात करें तो सोलह, पाँच और आठ मेगापिक्सल्स का ट्रिपल कैमरा मिलता है। सेल्फी के लिए आपको सोलह मेगापिक्सल्स का कैमरा मिलता है। और प्रोसेसर की बात करें तो इसके अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एम सात सौ दस का प्रोसेसर मिलता है। तो ये मोबाइल आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ चार हज़ार पचास एम एच की बैटरी के साथ मिलता है। तो इस मोबाइल का प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है दस हज़ार से, लेकिन अगर आप लेनोवो लवर हैं तो इसको खरीद ही सकते हैं। तो इसका प्राइस है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसके बाद हमारी लिस्ट में नंबर पाँच पर है दोस्तों वीवो का you one mobile, जिसमें आपको छः पॉइंट तीन पाँच की एच डी प्लस की डिस्प्ले मिलती है, तेरह, आठ और दो मेगापिक्सल्स के ट्रिपल कैमरे मिलते हैं। और सेल्फी की बात करें तो आपको आठ मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिलता है। और जो प्रोसेसर है वो आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन छः सौ पैंसठ का ए आई का प्रोसेसर मिलता है। तो इसके अंदर जो स्टोरेज है वो तीन जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज में आपको मिल रहा है। और जो बैटरी है वो आपको पाँच हज़ार एम एच की मिल रही है, जो कि आपको अट्ठारह वोट के फास्ट चार्जर के साथ मिलती है। तो यहाँ पर जो रैम और स्टोरेज है वो थोड़ी सी कम है, लेकिन जो वीवो लवर्स हैं उनके लिए तो ये कम नहीं है, उनके लिए ये काफ़ी है, तो वो इसे ज़रूर खरीद सकते हैं। तो इसका प्राइस है नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये।
तो यहाँ पे मैं बता दूं कि अगर आप वीवो का ही चार चौंसठ में ये मोबाइल ख़रीदना चाहते हैं तो ये थोड़े से और प्राइस में आपको थोड़ा सा पैसा देना होगा, तो आप इसे चार चौंसठ में भी खरीद सकते हैं। तो इसका चार चौंसठ वाला जो वेरिएंट है वो आपको ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिल रहा है। तो अगर आप उसे खरीदना चाहें तो आप उसे भी खरीद सकते हैं। इसके बाद हमारे लिस्ट में नंबर चार पर है Realme five आई। तो इस मोबाइल में आपको छः पॉइंट पाँच दो इंच की एच डी प्लस की डिस्प्ले मिलती है। कैमरे की बात करें तो इसके अंदर आपको क्वाड कैमरा मिलता है बारह, आठ, दो और दो मेगापिक्सल्स के। और सेल्फी की बात करें तो आठ मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिल रहा है। और प्रोसेसर इसके अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन छः सौ पैंसठ का प्रोसेसर मिल रहा है। इसके साथ साथ ये मोबाइल रिवर्स चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। तो इसमें आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज मिल रही है, जो कि पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ आता है। तो इस मोबाइल को आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। इसका प्राइस है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसके बाद हमारी लिस्ट में नंबर तीन पर है दोस्तों Redmi eight mobile, जिसके अंदर आपको छः पॉइंट दो इंच की एच डी प्लस की डिस्प्ले मिलती है, बारह और दो मेगापिक्सल्स के डुअल कैमरे मिलते हैं। और सेल्फी की बात करें तो आठ मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिलता है। और जो प्रोसेसर है वो आपको Qualcomm Snapdragon four thirty nine octa core का प्रोसेसर मिलता है। तो ये मोबाइल आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ पाँच हज़ार एम एच बैटरी में ही मिल रहा है। तो इस मोबाइल को भी आप फ्लिपकार्ट पे खरीद सकते हैं। इसका जो प्राइस है वो नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है। इसके बाद हमारे लिस्ट में नंबर दो पर है दोस्तों Motorola G eight power lite. जी हाँ दोस्तों, तो ये मोबाइल आपको छः पॉइंट पाँच इंच की एच डी की डिस्प्ले के साथ मिल रहा है, जिसमें आपको सोलह और दो दो मेगापिक्सल्स के ट्रिपल कैमरे मिल रहे हैं। और सेल्फी की बात करें तो आठ मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा इसमें दिया जा रहा है। और इसका जो प्रोसेसर है वो आपको मीडियाटेक हेलियो पी पैंतीस का प्रोसेसर दिया जा रहा है। तो ये मोबाइल भी चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ आपको मिल रहा है। और जो बैटरी है वो पाँच हज़ार एम एच की बिग बैटरी है। तो इस मोबाइल को भी आप आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में खरीद सकते हैं। तो हमारी लिस्ट में नंबर वन पर है दोस्तों इन्फिनिक्स हॉट नाइन मोबाइल। तो ये नंबर वन पे इसलिए है क्योंकि इसके अंदर सबसे कम प्राइस में आपको सबसे ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं, इसीलिए इसने हमारी लिस्ट में नंबर एक पर स्थान बनाया है। तो मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर आपको छः पॉइंट छः इंच की एच डी प्लस की डिस्प्ले मिल रही है। और कैमरे की बात करें तो तेरह मेगापिक्सल्स, टू टू मेगापिक्सल्स और लो लाइट सेंसर के साथ चार क्वाड कैमरे आपको इसमें मिल रहे हैं। तो इसमें भी आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल रही है। तो इसका जो प्राइस है वो हमारी इस लिस्ट में सबसे कम है, इसका प्राइस है आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। जी हाँ दोस्तों, अगर दोस्तों आप कैमरे के शौकीन हैं और थोड़ा सा पैसा और खर्च कर सकते हैं, मात्र हज़ार रुपये, तो इसका एक प्रो वर्जन भी है इन्फिनिक्स हॉट नाइन प्रो, जो कि सिर्फ हज़ार रुपये फालतू में यानी कि नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में, बाकी स्पेसिफिकेशन यही है और कैमरा जो है वो आपको फालतू मिल रहा है अड़तालीस मेगापिक्सल्स का, तो आप चाहें तो उसे भी खरीद सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूं कि ये मोबाइल अभी से बिकना स्टार्ट नहीं हुआ है। ये मोबाइल आठ जून से पहली बार फ्लिपकार्ट पर ऑनलाइन बिकना शुरू होगा, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो ये थे दोस्तों जून के महीने में दस हज़ार के प्राइस में मिलने वाले हमारे लिस्ट में टॉप टेन मोबाइल। तो अब इन मोबाइलों में से मैं आपको बता देता हूं कि मेरा जो ओपिनियन है वो क्या कहता है कि इनमें से सबसे बेस्ट जो मोबाइल है अगर उसकी बात करें तो वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो मेरे हिसाब से इसमें सबसे बेस्ट हो सकता है Realme five आई मोबाइल, क्योंकि आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी स्टोरेज और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी तो लगभग हर मोबाइल में मिल रही है। लेकिन Realme five आई के अंदर मुझे जो प्लस पॉइंट दो लग रहे हैं वो लग रहे हैं, एक तो इसका क्वाड कैमरा जो कि आपको चार कैमरे के साथ मिल रहा है, बारह, आठ और दो दो के साथ, और दूसरा जो प्लस पॉइंट है वो है इसका प्रोसेसर जो कि काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन छह सौ पैंसठ का। तो एक दमदार प्रोसेसर के साथ आपको बढ़िया चीज़ें मिल रही हैं। हालांकि प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन अगर आप दस हज़ार के प्राइस में कोई मोबाइल ख़रीदना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप Realme five आई ही ले। तो दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई और मोबाइल इससे बेस्ट लग रहा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो जल्दी मिलेंगे दोस्तों ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।